Dear student, we have to discuss about the curriculum formation for ESD for young children. अब हम थोड़ा सा फोकस करते हैं करिकुलम के ऊपर। देखिए, करिकुलम जो है वो हमारा एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो हमें एक गाइडलाइन प्रोवाइड करता है। और जब हम करिकुलम की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि all activities under the umbrella of institution, उसके अंदर को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी शामिल है, उसके अंदर करिकुलम भी, करिकुलर एक्टिविटीज़ भी शामिल है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी शामिल है, ये तमाम चीज़ें शामिल हैं। अब यहाँ पर हम एक ऐसे डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं जिस डॉक्यूमेंट के अंदर जो है हमारे जो करिकुलम के अंदर मुख्तलिफ गोल्स बनाए गए और मुख्तलिफ आउटलाइंस बनाई गई, उनको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर करिकुलम के 12 प्रिंसिपल्स आइडेंटिफाई किए गए। हमारा पहला क्या था? Children and their life in early childhood. पहला तो ये एक प्रिंसिपल बनाया गया। दूसरा प्रिंसिपल ये बनाया गया कनेक्शन विद अदर ग्रुप। देखें, पहला तो ये है कि अर्ली चाइल्डहुड में मेरी अपनी ज़िंदगी, फिर कनेक्टिविटी विद अदर ग्रुप्स, और जब हम कनेक्टिविटी अदर ग्रुप्स की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि how I have to behave, how children learn and develop. फिर इस प्रोसेस को आइडेंटिफाई किया गया कि बच्चा बुनियादी तौर पर सीखता कैसे है। और जब हम बिहेवियर डेवलपमेंट की बात करते हैं, स्किल्स की बात करते हैं, कॉग्निशन की बात करते हैं, तो वो हमारे पास हमने वो पैरामीटर्स बनाने हैं, किन पैरामीटर से वो ये लर्न कर सकता है। उसके बाद एक ऐसी यूनिकनेस कि जो एक उसकी होलिस्टिक लर्निंग। देखें, हम सबसे पहले क्या करते हैं, हम उसकी तीन डायमेंशन बनाते हैं। इस लेवल पे इस बच्चे के अंदर कॉग्निशन ये लेवल होगा, स्किल्स ये होगा और बिहेवियर ये होगा। अभी हम जो स्टडीज़ की बात कर रहे थे तो उसके अंदर हम उसके बिहेवियर डेवलपमेंट प्रोसेस को चेक करना चाह रहे थे। फिर हम कहते हैं कि अब इन तीनों को इकट्ठा मिला लें, स्किल्स को भी, बिहेवियर को भी और उसके बाद कॉग्निशन को भी, तो उसकी ओवरऑल होलिस्टिक लर्निंग कितनी हो गई है और डेवलपमेंट प्रोसेस कितना हुआ है, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं।
और फिर हम इक्वलिटी की बात करते हैं, डाइवर्सिटी की बात करते हैं। फिर देखें डाइवर्सिटी इन द पेरेंट्स भी है कि एक ही इंस्टीट्यूशन है लेकिन पेरेंट्स के बिहेवियर में डाइवर्सिटी है। उसके बाद डाइवर्सिटी इन द कम्युनिटी भी है। तो जब वो एक सिटीज़न के तौर पे बात करते हैं तो वो एक्टिव सिटीज़न कैसे बनेगा, ये करिकुलम का this is part of the curriculum. और फिर कौन कौन से एक्सपीरियंसेस वो शेयर करेगा।